dalmau पौराणिक कथा के अनुसार प्राचीन काल में गंगा नदी के किनारे ऊंचे टीले पर डालभ्य ऋषि का आश्रम हुआ करता था। आसपास के प्रांतों से यहाँ संचालित गुरुकुल में लोग शिक्षा ग्रहण करने के लिए आते थे। कई लोग ऐसा मानते हैं कि डालभ्य ऋषि के कारण ही इस स्थान का नाम dalmau पड़ा। बारहवीं शताब्दी में राजेंद्र नाथ पौहारी अयोध्या से यहाँ आकर बसे और उन्होंने सन्यासियों के लिए मठों की स्थापना की। आज भी यहाँ पर छोटा मठ एवं बड़ा मठ में विद्यार्थी संस्कृत भाषा का ज्ञान प्राप्त करके सन्यासियों की तरह जीवन यापन करते हैं। रायबरेली गैजेटियर में लिखे गए ऐतिहासिक साक्ष्यों से पता चलता है कि पंद्रहवीं सदी में दो राजा डलदेव एवं बलदेव सगे भाई थे। बैसवारा के बैस राजपूतों के सहयोग से डलदेव ने गंगा नदी के किनारे एक ऊंचे टीले पर किले का निर्माण करके अपना साम्राज्य स्थापित किया। क्योंकि ये लोग भरवंश से होने के कारण भगवान शिव के परम भक्त थे, अतः होली के पावन पर्व पर भांग एवं मदिरा का प्रचुर मात्रा में सेवन करने के बाद हथियार नहीं उठाते थे। इनके इसी मान्यता का फायदा उठाकर जौनपुर के इब्राहिम शाह शर्की ने इनका वध कर दिया। आज भी यहाँ के स्थानीय निवासी होली का त्योहार नहीं मनाते और स्त्रियां अपने समस्त आभूषणों एवं सिंदूर का त्याग करके एक विधवा के रूप में वीर गति को प्राप्त हुए भर राजाओं एवं सैनिकों के प्रति अपनी श्रद्धांजलि व्यक्त करती हैं। गंगा नदी के किनारे एक ऊंचे टीले पर राजा डलदेव के किले के अवशेष आज भी विद्यमान हैं। इसी किले पर बैठकर प्रसिद्ध कवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी ने गंगा के विस्तार का अवलोकन करते हुए अनेक महत्वपूर्ण रचनाएं लिखी। यहाँ पर स्थित चौधरी चरण सिंह पंपिंग स्टेशन से गंगा नदी का जल एक छोटी नहर के माध्यम से प्रवाहित किया जाता है, जो आगे जाकर शारदा नहर में विलय हो जाती है।